मंगलवार की देर रात से हो रही झमाझम बारिश ने Darbhanga नगर निगम के सारे दावे के पोल खोल के रख दिए हैं। मॉनसून की बारिश से जहां एक तरफ लोगों को राहत मिली है, तो वहीं दूसरी तरफ नगर निगम सहित उसके अधिकांश वार्ड जलमग्न हो गया है। सभी वार्डों के सड़कों पर एक से दो फीट पानी भर गए हैं। कई लोगों के घरों में नाली के गंदे पानी प्रवेश कर गए हैं, जिससे लोगों को काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं स्थानीय लोग नगर निगम प्रशासन पंप लगाकर पानी निकासी की गुहार लगा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ उत्तर बिहार के सबसे बड़े अस्पताल डी एम सी एच के आपातकालीन विभाग, औषधि विभाग, शिशु रोग विभाग, स्त्री रोग विभाग सहित पूरे परिसर जलमग्न हो गया है। जल जमाव की वजह से इलाज कराने पहुंचे मरीज, उनके परिजन एवं स्वास्थ्य कर्मी को भारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। अस्पताल परिसर में चारों तरफ जल जमाव होने के कारण नाले का गंदा पानी आपातकालीन विभाग, औषधि विभाग, शिशु रोग विभाग सहित कई वार्डों में घुस गया है, जिससे लोगों को आने जाने में काफी परेशानी हो रही है। वहीं Darbhanga नगर निगम कार्यालय के ठीक बगल में रहने वाले अजय मोहन प्रसाद के घर में पानी प्रवेश कर गया है। उनकी माने तो देर रात से हो रही लगातार मूसलाधार बारिश के कारण उनके घरों में दो फीट पानी घुस गया है। अचानक पानी प्रवेश कर जाने के कारण घर के नीचे रखे सारे सामान बर्बाद हो गए हैं। सबसे बड़ी समस्या खाना बनाने की हो गई है। इसे गंदे पानी के बीच कैसे लोग बाजार जाएंगे और सामान खरीद कर खाना बनाएंगे। वहीं उन्होंने नगर निगम प्रशासन से अपील की है कि पंप सेट के माध्यम से जल्द से जल्द पानी की निकासी की जाए। Darbhanga नगर के भाजपा विधायक संजय सरावगी ने कहा है कि मॉनसून आने के पूर्व जल निकासी को लेकर लाखों का योजना बनाया जाता है और नगर निगम के माध्यम से सफाई, खाना पूर्ति कर दी जाती है, जिसमें करोड़ों रुपए खर्च होते हैं, लेकिन बिना सही मॉनिटरिंग के कारण सभी जगह जल जमाव हो जाता है। अगर नगर निगम थोड़ा ध्यान देगा कि किस जगह के कारण जल जमाव होता है, अगर उसे क्लियर कर देगा तो ऐसी स्थिति उत्पन्न नहीं होगी। वहीं उन्होंने कहा है कि जब हम लोगों की सरकार में थे, जब बाढ़ आया था, तो उस वक्त हम लोगों ने बड़े बड़े पंप नगर निगम से खरीदारी करवाई थी और वह पंप आज भी है। नगर निगम चाहेगा तो तुरंत पंप को चलाकर पानी को निकाल सकता है, लेकिन लापरवाही के कारण यह हाल है। क्या कुछ कह रहे हैं?
छह माह पहले, बरसात के पांच माह पहले सरकार का बराबर पत्र आता है और खाना पूर्ति नगर निगम के माध्यम से भी हो जाती है। करोड़ों रुपया खर्च होता है, लेकिन बिना सही मॉनिटरिंग के सब जगह पानी लगा हुआ है। अब पानी लगा हुआ है, अगर थोड़ा सा ध्यान दिया जाए कहाँ पे पानी अटक रहा है, अगर उसको क्लियर कर देने से पानी क्लियर हो जाएगा। हम लोग की सरकार थी, जब बाढ़ आया था तो बड़े बड़े पंप हम लोगों ने खरीदवाए थे नगर निगम में। वो पंप भी है, तुरंत पंप आउट हो सकता है, लेकिन सही मॉनिटरिंग और सही ध्यान और लापरवाही के कारण जो है ये हालत शहर की है।
बहुत परेशान हैं। रात से काफ़ी ज़ोरदार बारिश हुई है। इस बारिश में मेरे घर के अंदर करीब दो फीट पानी प्रवेश कर गया है। हर रूम में, किचन में, बाथरूम में, बरामदा पर, आंगन में, सभी तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा है। सबसे बड़ी चिंता की बात है, खाना कैसे बनेगा, कैसे रहेंगे, पानी में कैसे निकल पाएंगे, सामान लाने कैसे निकल पाएंगे। इस सब बातों को लेकर काफ़ी चिंतित हैं।
तो आपने सुना स्थानीय लोग ने क्या कुछ कहा है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें N B C twenty four पर। Darbhanga से अशोक ठाकुर की रिपोर्ट।